दोस्तो यदि आपके मुबाइल के अंदर में कोई ऐसा अप्लिकेशन इंस्ट्रॉल हो गया है जिसको आप डिलीड करना चाहते हैं लेकिन डिलीड नहीं हो रहा है जैसा कि देख रहे हैं कि एक अपली केसन है इसको हम डिलीड करने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन देखिए यहां से हम इसको अनिस्टोल कर रहे हैं लेकिन यह वापस आ जा रहा है इसको हम फीर से अनिस्ट्रोड करने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन यह फीर से वापस आजा रहा है और आप बहुत परिशान है के आखिर हम इस एप को कैसे डिलीड करें तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि इस एप को आखिर कैसे डिलीड करना है बने रहे हैं तो दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले हमें आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किये तो वीडियो को लाइक कर दिजिए चनल को सस्क्राइब करके घंटी काउटन दबाके और के उपर में क्लिक कर दिजिए तो दोस्तो आखिर हम इस app को delete करेंगे, देखिए इस अपको डिलीट कर रहे हैं, लेकिन यह app delete हो जा रहा है, लेकिन अब देखिए कहीं न कहीं यह app आ जाएगा, देखिए अब यहाँ पर आ गया, तो आखिर इसे हम कैसे delete करेंगे, यदि ऐसी problem आपके साथ आ गई है, तो उसके लिए आ आपको अपनी phone की setting में चले जाना है, यह app delete आपको अपनी phone की setting में जाना है, और setting को on कर देना है, अब जैसी setting on करेंगे, यहाँ पर आपको search setting का option दिखेगा, यहाँ पर आपको जाना है, और आपको यहाँ पर search में लिखना है admin, जैसी दोस्तों आप यहाँ पर admin लिखेंग तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि device admin apps का एक option दिखेगा यदि आपको में search का option नहीं दिया है तो आप device admin apps अपनी setting में ढूंड़ना पड़ेगा तो दोस्तो हर phone में दिया होता है आपको इस device admin apps के उपर में click कर देना है अब जैसे सी दोस्तो आप click करेंगे तो देखेंगे कि जो app आपका वहाँ पर delete नहीं हो रहा है वह app आपको यहाँ पर दिखेगा देखें यहाँ पर incoming call locker नाम का एक app है जो वह delete नहीं हो रहा है और यहाँ पर on पड़ा है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्या करना है कि यहाँ पर deactivate this device admin app का option है इस पर आपको क्लिक कर देना है जैसी इस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि यह जो app है पहले on था अब off हो गया है और आपको simply से कुछ नहीं करना है कट करके बाहर निकलना है और आपको अपने उस app पर जाना है जो app आपका delete नहीं हो रहा था अब आपको इस app को delete करना है देखिएगा यह app delete हो जाएगा अब मैं आपके सामने इस app को delete करता हूँ देखिए यह delete किया यह देखें दोस्तों यह delete हो गया यह app अब हमेशा के लिए delete हो गया देख सकते हैं कि वह app अब आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा तो इस तरीके से आपके फोन में अगर कोई डिलीड नहीं हो रहा है तो इस तरीके से उस app को डिलीड कर सकते हैं तो आई हो जोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग समझ गये होंगे तो वीडियो में यही बता रहा था वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को जरू सस्क्राइब कर लीजिएगा तब तक के लिए बाय बाय